प्यारे बच्चों अ, अपने कोचिंग के लिए आज बहुत ही खुशी का पल है कि जब अ, कोई भी अपने वहाँ के पुराने पढ़े हुए स्टूडेंट जब आते हैं तो बहुत खुशी होती है और जो पुराने स्टूडेंट्स आते हैं उनको भी बहुत खुशी होती है। तो आज मैं परिचय कराने वाला हूँ अपने बहुत ही पुराने स्टूडेंट्स गंगा सिंह से और ये अपने वहाँ पुराने स्टूडेंट हैं और इनका एमबीबीएस यहाँ मोतीलाल से कंप्लीट भी हो गया है और आज ये डॉक्टर बन गए हैं, इनका सपना पूरा हो गया है और ये अपने खुद बताएँगे कि कब यहाँ पढ़े थे, कैसे पढ़े थे और कहाँ पे इनकी पोस्टिंग है। तो इससे आप लोग भी प्रभावित होइए और अपने डॉक्टर बनने का जो सपना है उसको ज़रूर पूरा कीजिए। लेट लतीफ़ बेटा सिलेक्शन हो ही जाता है जो मेहनत करता है, इसलिए अपने एम पर फोकस रहिए और आप लोग भी अपने डॉक्टर बनने का सपना पूरा कीजिए। जिस तरह से कि आज गंगा जो हैं, गंगा सिंह जो हैं, डॉक्टर बन गए हैं, इनकी पोस्टिंग भी हो गई है। और ये जब पढ़ते थे कोचिंग में तो हर स्टूडेंट इनको जानता था, क्योंकि नाम ही ऐसा है इनका जो है गंगा, गंगा सिंह, तो अपने नाम से परिचित थे, सब लोग जानते थे। और जब सिलेक्शन हुआ सारे बच्चे भी जाने कि भाई सेलेक्ट हो गए हैं और आज इनका एम बी बी एस कंप्लीट भी हो गया है। तो बेटा आप यहाँ पर आए, बहुत बहुत धन्यवाद। और आप बताइए कि कब यहाँ पढ़े थे, कैसे पढ़े थे, कैसे कोचिंग पढ़ाई होती थी, कब आपका कंप्लीट हुआ और कहाँ पर आपकी पोस्टिंग है।
अ, मेरा नाम Dr. Ganga Singh है। अ, मैंने सन 2015 में सी पी एम टी क्वालिफाई किया और मुझे मोतीलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज मिला और मैं सन 2021 में मेरा एम बी बी एस कंप्लीट हुआ और मैं यहीं मोतीलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज में पोस्टेड हूँ एज ए जूनियर रेजिडेंट। मैंने सर से सन 2014-15 में फिजिक्स के लिए यहाँ पे कोचिंग के लिए आते थे और जो भी मेरा कॉन्सेप्ट नहीं क्लियर था या यहाँ पे जितने रिवीजन टेस्ट होते थे उन सबसे मुझे काफ़ी सहायता मिली एग्ज़ाम क्वालिफाई करने में।
इस समय आप डॉक्टर बन गए हैं, आप अपना सपना पूरा कर लिए हैं, तो कैसा महसूस हो रहा है, है ना आगे?
सर काफ़ी अच्छा महसूस हो रहा है, अब तो सपना अपना पूरा ही हो गया है। अब तो सिर्फ एक ही ध्येय बचा है कि अपने बच्चों को गाइड करना और समाज की सेवा करना।
और जो बच्चे इसमें तैयारी कर रहे हैं, है ना, कोचिंग में पढ़ रहे हैं, अभी तैयारी कर रहे हैं, जस्ट अभी तैयारी करने आए हैं, उनको आप क्या बताना चाहेंगे, कैसे पढ़ें, कैसे करें, वो भी सिलेक्शन पावें?
जो बच्चे अभी कोचिंग कर रहे हैं नीट की स्पेशली, तो अब तो पूरा एन सी ई आर टी पैटर्न हो गया है, तो उनके लिए एक ही है कि जो भी कोचिंग में सर पढ़ाते हैं वो पूरा N C E R T pattern से पहले भी पढ़ाते थे, अब भी वही सिलेबस है पूरा। तो बच्चों को कम से कम डेली आठ से नौ घंटे तो स्टडी करना ही चाहिए। जो कोचिंग में पढ़ाया जाता है उसको घर पे रिवीजन करें, उसके अलावा सेल्फ स्टडी में जितने क्वेश्चन डेली यहाँ पे है पर डे पचास क्वेश्चन मिनिमम फिजिक्स के तो उनको करना ही चाहिए। इससे प्रैक्टिस, जितना ज़्यादा प्रैक्टिस होगी उतना उनको एग्जाम में हेल्प मिलेगी। तो कम से कम दो सौ क्वेश्चन चारों सब्जेक्ट के बच्चे डेली करते हैं तो एग्जाम क्वालिफाई करने में उनको आसानी हो जाती है।
और एक ख़ास बात यह भी है कि इनकी जो सिस्टर हैं वो भी एमबीबीएस में सेलेक्ट सिलेक्शन ले ली थी और इस समय वो कहाँ पर हैं, क्या कर रही हैं?
आ, मेरी दीदी सन 2013 में सेलेक्ट हुई थी जालौन मेडिकल कॉलेज में और वो इस समय एम एस आप्था कर रही हैं सीतापुर आई हॉस्पिटल से और उनका इस साल एम एस आप्था कंप्लीट होने वाला है। उन्होंने भी यहीं डीपी क्लासेस से फिजिक्स केमिस्ट्री बायो उन्होंने भी यहीं से पढ़ा हुआ था।
तो कितनी बड़ी बात है कि ये भी डॉक्टर बन गए और इनकी जो सिस्टर हैं वो भी बताइए डॉक्टर बन गई। तो किसी भी परिवार के लिए, किसी भी पेरेंट्स के लिए कितनी ये बड़ी बात होती है, कितनी खुशी की बात होती है कि उनके जो बच्चे हैं, हैं वो डॉक्टर बन गए, दोनों भाई बहन दोनों डॉक्टर बन गए। तो इससे भी आप लोग प्रभावित होइए, मोटिवेट होइए और आप लोग भी मेहनत कीजिए, निश्चित है सफलता आप लोगों को मिलेगा और आप लोग भी डॉक्टर बनने का आपको जो सपना है वो पूरा होगा। और बेटा जैसे कुछ बच्चे ऐसे हैं जो कि बहुत कम नंबर से रुके हैं, तो उनके लिए बहुत ही कष्टप्रद हो जाता है ना। कुछ बच्चे सेलेक्ट हो जाते हैं, कुछ बच्चे पाँच नंबर, दस नंबर, दो नंबर से रुक जाते हैं, तो उनको थोड़ा मोटिवेट कीजिए कि वो जरा सा भी डिमोटिवेट ना हो और वो भी मेहनत करके पढ़ाई करो, सिलेक्शन लें, उनको बताइए।
जो बच्चे दो चार नंबर से या आठ आठ दस नंबर से जिनका सिलेक्शन रुक गया है, ये ज़रूरी नहीं कि उन्होंने पढ़ाई नहीं की, वो तीन घंटे में उनका परफॉर्मेंस कैसा था ये डिपेंड करता है। तो यदि दो चार नंबर दस नंबर से रुक गए हैं तो फिर से लग जाएँ और उनका सिलेक्शन इस बार तो उतना ही है, जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना वो सिलेक्शन के नज़दीक जाएँगे। यदि वो डिमोटिवेट होंगे तो सिलेक्शन से दूर तो जाएँगे ही। तो जो बच्चे कम नंबर से रुके हैं उनको और ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है और वही रिवीजन जितने आप सिलेबस कम से कम साल में तीन से चार बार यदि रिपीट कर ले जाते हैं तो आपका सिलेक्शन में भी हो ही जाता है। और जो सिर्फ थ्योरेटिकल पढ़ के सोचते हैं कि हम एक बार सिलेबस कंप्लीट कर लें मेरा सिलेक्शन हो जाएगा, तो ऐसा नहीं होता। आप थ्योरी पढ़िए, जो टॉपिक आप थ्योरी में कंप्लीट करते हैं उसके क्वेश्चन कम से कम दो से तीन बार आप थ्योरी पढ़ने के बाद ही कंप्लीट करिए, उसके बाद साल में दो से तीन बार उस चैप्टर को रिवाइज करिए, तो इससे आपका सिलेक्शन आराम से हो जाएगा।
तो बहुत बहुत धन्यवाद बेटा, आप समय निकाल करके कोचिंग में आए और बच्चों को मोटिवेट किए और आप डॉक्टर बन गए हैं, आपकी जो सिस्टर हैं, दीदी हैं, वो भी डॉक्टर बन गई हैं। तो आप लोग आगे इस लाइन में भी मेहनत कीजिए और जो गरीब लोग हैं उन पे भी आप लोग ध्यान दीजिएगा, उनके भी सेवा कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद बेटा, थैंक यू बच्चों।